Hello and welcome to S O L reporter, one stop solution for S O L students. बहुत से स्टूडेंट्स की लगातार एक क्वेरी आ रही है कि SOL के न्यू एडमिशंस कब से स्टार्ट होंगे दो हज़ार बाईस के लिए सभी यूजी कोर्सेज में, क्योंकि जिन भी स्टूडेंट्स ने अपने ट्वेल्थ के एग्जाम दिए उनके रिजल्ट आ गए या फिर रिजल्ट के वेट कर रहे हैं, उनकी लगातार एक क्वेरी आ रही है कि बहुत सी वेबसाइट पर यह मेंशन किया जा रहा है कि इस डेट से एडमिशन स्टार्ट हो जाएंगे। कुछ वेबसाइट पर तो ये भी लिखा हुआ था कि दस जुलाई से ही एडमिशन स्टार्ट हो जाने थे। तो इस तरह से बहुत से स्टूडेंट्स में एक कन्फ्यूजन है कि एडमिशन SOL में आखिर स्टार्ट कब से होंगे। तो इस वीडियो में आपको क्लियरली बताने वाला हूँ कि आपके एडमिशन कब से स्टार्ट हो सकते हैं, आपके कोर्सेज कौन कौन से होंगे, कितनी फीस आपको पे करनी है, एडमिशन का मोड क्या होगा, वो सारी डिटेल्स जो है इस वीडियो में आपको समझाने वाला हूँ। फिर भी कोई क्वेरी आपकी रह जाएगी तो डेफिनेटली आप कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं, वहाँ पे आपका रिप्लाई किया जाएगा। तो सबसे पहले क्वेरी स्टूडेंट्स की ये है कि SOL के अंदर जो एडमिशन्स हैं ये कब से स्टार्ट होंगे, क्योंकि बहुत सी वेबसाइट है उस पर लिखा आ रहा है कि दस जुलाई से एडमिशन स्टार्ट हो जाने थे, किसी में बीस जुलाई से लिखा हुआ आ रहा है। तो देखो, SOL के एडमिशन ग्रेजुएशन के कोर्सेज जितने भी हैं उसमें जब ही स्टार्ट होंगे जब आपके सीबीएसई बोर्ड के ट्वेल्थ के रिजल्ट डिक्लेयर कर दिए जाएंगे। अब ट्वेल्थ के रिजल्ट कब तक आएंगे? मोस्ट प्रोबेबली सत्रह अठारह या फिर बीस जुलाई के आसपास तक ट्वेल्थ के रिजल्ट आ जाने चाहिए सीबीएसई बोर्ड के। तो जब भी आपके रिजल्ट आएंगे उसके एक या दो हफ्ते बाद आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि SOL के एडमिशन जो है ग्रेजुएशन कोर्सेज के लिए वो स्टार्ट कर दिए जाएंगे। तो अभी आप एक्सपेक्टेड डेट की बात करें तो आपके एडमिशन जो है जुलाई के एंड में या फिर अगस्त के फर्स्ट वीक में स्टार्ट हो सकते हैं। मोस्ट प्रोबेबली आप मान के चले अगस्त के फर्स्ट वीक में स्टार्ट होंगे, क्योंकि जनरली एक से दो वीक का समय ये लेते हैं रिजल्ट आने के बाद। तो आराम से आपके अगस्त के फर्स्ट वीक के आसपास आपके SOL के न्यू एडमिशन स्टार्ट हो सकते हैं, जितने भी ग्रेजुएट कोर्स है, ग्रेजुएशन के कोर्स हैं या फिर अंडर ग्रेजुएट कोर्सेज हैं, उन सभी कोर्सेज के अंदर। अब कौन कौन से कोर्सेज होते हैं, तो अभी तक SOL के अंदर ये सिर्फ पांच कोर्सेज करवाए जाते थे, B A programme, B Com, B Com honours, B A honours English और B A honours political science. लेकिन इस सेशन से SOL के द्वारा ये तैयारी की जा रही है कुछ और कोर्सेज जो हैं ये ऐड करेंगे, जैसे B A honours economics, B A या B S C honours in mathematics, bachelor of business administration यानी बी बी ए, और इसी तरह से एम बी ए, इस, इसी तरह से बैचलर ऑफ लाइब्रेरी साइंस। हालांकि ये जो पोस्ट ग्रेजुएट कोर्सेज हैं, लेकिन ये जो है अलग अलग कोर्सेज SOL के द्वारा इस साल से ऐड किए जा सकते हैं। हालांकि ये भी कंफर्म नहीं है, जो यू जी सी है उनकी तरफ से भी क्लियरेंस बाकी है, लेकिन इस साल हो सकता है SOL में इन पांच कोर्सेज के अलावा ये कुछ एडिशनल कोर्सेज भी यहाँ पे ऐड किए जाएँ। अब एडमिशन का मोड क्या होगा, कि आपको कोई एंट्रेंस देना होगा? तो देखो, ये जो पांच कोर्सेज अभी तक चलते आ रहे हैं इनके लिए कोई भी आपको एंट्रेंस नहीं देना होगा। जैसे पहले से एडमिशन होता आ रहा है, आपको एक पर्टिकुलर परसेंटेज चाहिए होती है, जनरली फोर्टी फिफ्टी परसेंट के आसपास। वो हर कोर्सेज के लिए अलग अलग है। आपको अगर जानना हो तो आप कमेंट सेक्शन में लिखें, इसके लिए ऊपर मैंने अलग से वीडियो बना रखी है, या फिर मैं दोबारा से एक वीडियो बना दूंगा कि किस कोर्स में क्या क्या रिक्वायरमेंट है। लेकिन इसमें आपको कोई भी एंट्रेंस एग्जाम नहीं देना होता, इसमें आपके डायरेक्ट एडमिशन्स होंगे। अब ये जो बाकी के कोर्सेज हैं, जैसे मान लीजिए बीए ऑनर्स इकोनॉमिक्स या फिर मैथमेटिक्स जो है, अब इसमें ये डिपेंड करेगा कि कितनी इनके पास सीट्स होगी। अगर ये सीट्स की संख्या ज़्यादा होगी तो मोस्टली डायरेक्ट एडमिशन ले लेंगे, लेकिन इस बात के भी चांसेस है कि हो सकता है इसके लिए एंट्रेंस करवा दें। लेकिन ज़्यादातर चांसेस यही है, लगभग अस्सी परसेंट चांस ये हैं कि इनके एडमिशन भी ये डायरेक्ट एडमिशन लेंगे, इसके लिए भी कोई एंट्रेंस एग्जाम ये करवाने वाले नहीं हैं। तो अभी के लिए इन्फॉर्मेशन यही है कि आपके जो SOL के एडमिशन है वो जुलाई के एंड से या अगस्त के फर्स्ट वीक में स्टार्ट हो सकते हैं। ये पांच कोर्सेज जो पहले से चलते आ रहे हैं इनके एडमिशन तो आपके पहले की तरह ही होते रहेंगे। जो नए कोर्सेज हो सकता है ऐड हो जाएँ उनके लिए एडमिशन प्रोसीजर थोड़ा चेंज हो या फिर जो सेम प्रोसीजर चलता आ रहा है बाकी कोर्सेज के लिए उसके जैसा ही हो। और कोई आपकी क्वेरी हो तो डेफिनेटली आप उसके रिगार्डिंग कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं। फीस के रिगार्डिंग स्टूडेंट्स की क्वेरी आती है, जनरली SOL में अभी तक चार हज़ार चालीस रुपये फीस लगती आ रही है पूरे एक साल की। उसके बाद जो सेकंड और थर्ड ईयर की फ़ी होगी वो आपकी एडिशनल बाद में आपको पे करनी होगी। फर्स्ट ईयर की फ़ीस जो आपकी चार हज़ार चालीस रुपये होगी। एडमिशन आपके ऑनलाइन होंगे और एडमिशन से रिलेटेड जो भी इन्फॉर्मेशन होगी, एडमिशन कब से स्टार्ट होंगे, किस तरह से होंगे, वो सारी इन्फॉर्मेशन आपको SOL की वेबसाइट पर प्रोवाइड की जाएगी, जो है S O L dot D U dot A C dot in. ये जो वेबसाइट है इसी पे आपको सारी इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड की जाएगी। इसके अलावा SOL से के एडमिशन्स के रिलेटेड जो भी इन्फॉर्मेशन होगी, किस तरह से आपको फॉर्म फिल करना है, क्या डिटेल्स हैं, उसके ऊपर मैं टाइमली वीडियोस अब अपलोड करना स्टार्ट कर दूंगा। इसके अलावा जो लास्ट ईयर के एडमिशन्स हुए हैं उसके वीडियोस आप चाहें तो देख सकते हैं। आपको अगर एडमिशन फॉर्म के रिलेटेड क्वेरी है या फिर एडमिशन का प्रोसीजर क्या होता है, किस तरह से फॉर्म फिल करना होता है, वो सारी चीज़ें आप लास्ट ईयर की वीडियो चाहें तो देख सकते हैं। उसके लिए मैंने एक प्लेलिस्ट बनाई हुई है, उस प्लेलिस्ट के अंदर वो सारी वीडियोज़ अवेलेबल हैं। इसके अलावा और कोई आपकी क्वेरी है तो डेफिनेटली आप कमेंट सेक्शन में लिखें। For the time being that's the end of the video. Thank you.